Israel के पास आयरन डोम, एरो, डेविड स्लिंग जैसे कई डिफेंस सिस्टम हैं जो कई वर्षों से उसकी रक्षा करते आ रहे हैं। ये डिफेंस सिस्टम पलक झपकते ही आने वाली मिसाइलों को खत्म कर देते हैं। कैसा है डिफेंस सिस्टम, जानने के लिए चलते हैं हमारे सहयोगी Kadambini Sharma के पास।
तो जिसके बारे में सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है वो है आयरन डोम। इस क्योंकि ये तकनीक जो है वो शानदार है। कैसे ये रक्षा करता है Israel की, उसके बारे में हम बताते हैं आपको। ये पूरा सिस्टम क्या है। सबसे पहला इसमें जो आ, तीन आप जो यहाँ पर देख रहे हैं, ये ऑब्जेक्ट्स जो तीनों हैं, ये एक के बाद एक ये एक साथ बनाते हैं आयरन डोम का सिस्टम। तो अभी जो आप देख रहे हैं ये जो डिटेक्शन और ट्रैकिंग रडार है, ये ट्रैक करता है जैसे ही कहीं से मिसाइल चलता है Israel की तरफ, ये ट्रैक करता है। ये ट्रैक करता है कैसे आ रहा है, कहाँ पर आ रहा है। उसके बाद ट्रैकिंग के बाद जो ये हरी वाली जो मशीन है ये असल में कंट्रोल सेंटर है। कंट्रोल सेंटर ये आपको बताता है कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा, क्या ये इस इलाके में गिरेगा या उस इलाके में गिरेगा, ये कैलकुलेट करता है। अगर ऐसे इलाके में मिसाइल गिरने वाले हैं जहां पर कोई पॉपुलेशन नहीं है, लोग नहीं रहते हैं, तो उसको ये जो दूसरे मशीन तक जो भेजता है सिग्नल, वो नहीं भेजता है, सिर्फ उन्हीं के लिए भेजता है जो किसी पॉपुलेटेड इलाके में जहां लोग रह रहे हैं वहां पर अगर मिसाइल गिरने वाला होता है। तो जब ये सिग्नल भेजता है कंट्रोल सेंटर, तब आता है उसके बाद मिसाइल फायरिंग जो यूनिट है, ये जो यूनिट है ये फायर करती है। यहाँ पर आ, से मिसाइल फायर होता है, यहाँ से इंटरसेप्ट करने के लिए मिसाइल फायर होता है और ये हवा में ही खात्मा कर देता है जो भी इसके तरफ मिसाइल या रॉकेट आ रहे होते हैं। और ये इसका असल में इतना नाम इसलिए है क्योंकि इसका जो सक्सेस रेट है वो कम से कम 97-98% है। और इसके लिए ये साफ कहा जाता है कि कई बार जब छूटता है तो असल में उसको छोड़ा जाता है मिसाइल को, क्योंकि वो खाली इलाके में गिरेगा। इसका जो रेंज है जहां से ये डिटेक्ट होता है वो करीब 4 से 70 किलोमीटर दूरी से अगर कोई भी मिसाइल या रॉकेट चला है तो उसको ये डिटेक्ट करेगा। डिटेक्शन के लिए जो ट्रैकिंग रडार है वो डिटेक्ट करेगा। और ये इसलिए बनाया गया, इसका आइडिया जो है वो 2004 में आया, जब 2006 में 4000 मिसाइल जो हैं दागी गई Israel के तरफ लेबनान से। इसमें 44 इजरायली जो हैं वो मारे गए थे। उसके बाद आयरन डोम पर काम शुरू हुआ, उसके बाद ये जो पूरा सिस्टम है ये सिस्टम बना। और इसके लिए पहले Israel ने पैसे दिए, काफ़ी महंगा है ये क्योंकि एक बैटरी इसकी कम से कम 50 मिलियन डॉलर की होती है। तो पहले ये Israel ने पैसे दिए, उसके बाद अमेरिका जो है वो लगातार मदद कर रहा है। तो अब 2011 में इसे बीरशेबा इलाके में लगाया गया और 2014 तक इन्होंने कम से कम 1200 रॉकेट नाकाम किए थे। और 14 से अब सोचिए कि अब 2024 में कितना अहम काम ये किया है। तीन जो लेयर्स हैं, तीन जो जाने हुए तीन से चार लेयर्स हैं Israel की, पूरे Israel की सिक्योरिटी की, वो उनमें से ये सबसे अहम है जो कि शॉर्ट डिस्टेंस पे काम करता है, लेकिन बेहद शानदार काम करता है और इसीलिए इसके कारण इसका बेहद नाम है। तकनीक इतनी नई है कि कई देश चाहते हैं कि ये जो पूरा सिस्टम है वो उनको मिले ताकि वो अपने लिए इसका इस्तेमाल कर सकें, सुरक्षा के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो ये सिस्टम अभी Israel का ये इनोवेशन है, ज़बरदस्त इनोवेशन है और इसके कारण जब उसके ऊपर चलती हैं मिसाइलें, रॉकेट, चाहे वो हमास चलाता हो या फिर लेबनान से मिसाइल चलती हो या फिर Iran जो पूरा एक थोक भाव में रॉकेट फायर करता है, तो पहले डिटेक्शन और ट्रैकिंग सेंटर जो है वो उसको डिटेक्ट करता है। कंट्रोल सेंटर जो है यहाँ पर ये इसको बताता है कि कौन कहाँ पर जा रहा है, मिसाइल उधर से जो आया है, और जो फायरिंग यूनिट है जो वो अप फायरिंग करती है और आसमान में दूर से देखने पर भले ही आतिशबाजी लगती हो लेकिन जानलेवा होती हैं मिसाइलें, रॉकेट नुकसान पहुंचाती हैं और ये जो मिसाइल फायरिंग यूनिट है उनको नष्ट करता है।
कादम्बिनी, बहुत ही दिलचस्प जानकारी आपने दी है, क्योंकि सबकी उत्सुकता इसी बात को लेकर थी कि जो आयरन डोम है ये किस तरह से काम करता है। कल जो तस्वीर आई भी थी, सबने देखा भी था कि किस तरह से जो मिसाइलें आ रही है।
अखिलेश की आवाज़ हम तक नहीं।
जी कादम्बिनी, बहुत ही दिलचस्प जानकारी आपने दी है और मैं आपसे यही समझना चाह रहा था कि ये जो आयरन डोम है, क्या ये केवल ड्रोन्स पर और जो छोटी missiles होती है उन्हीं पर काम करता है? जो बैलिस्टिक मिसाइल कल Israel की ओर से Israel पर आई थी, क्या उन पर भी ये कारगर है?
जी, हर प्रकार से ये कारगर माना जाता है क्योंकि ये इसका जो कारगर का जो डेफिनेशन है इस पूरे सिस्टम का, ये असल में डिस्टेंस है। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही एक सिस्टम है Israel के पास, बल्कि उसके पास एरोज टू और थ्री हैं, उसके पास डेविड स्लिंग है। तो ये अलग अलग सिस्टम्स जो हैं वो अलग अलग वक्त में काम करते हैं। लेकिन मैक्सिमम मैं आपको बताऊं अखिलेश की सबसे ज़्यादा इस्तेमाल इसी का होता है क्योंकि रॉकेट कहाँ से चल रहे हैं, रॉकेट चल रहे हैं हमास से, जो पिछले कुछ वक्त में हम लगातार देख रहे थे। हमास जो है गाज़ा की तरफ से फायर करता था रॉकेट, यहाँ से डिटेक्शन और ट्रैकिंग रडार जो है ये उसको डिटेक्ट करता था बहुत जल्दी। और आप ये समझें कि इतना पास में है सब कुछ कि शायद समझने के लिए कि वहाँ पर कब रॉकेट हिट करेगा मुश्किल से पंद्रह से बीस सेकेंड या तीस सेकेंड होते हैं, और उसमें ये डिटेक्ट करता है, कंट्रोल सेंटर तुरंत बताता है कि हाँ यहाँ पर ये इम्पैक्ट होने वाला है। उस और कई बार जैसे एशकलोन में हमारे साथ हुआ था कि होटल पे रॉकेट गिर गया था, वैसा बहुत कम होता है, लेकिन कंट्रोल सेंटर जो है वो उसको डिटेक्ट करता है कहाँ जा रहा है रॉकेट या मिसाइल। उसके बाद ये जो मिसाइल फायरिंग यूनिट है वो तय तुरंत अपना जो कंट्रोल सेंटर उसको बताता है, उसके हिसाब से ये फायरिंग करती है और आसमान में ही अधिकतर आप देखेंगे कि मिसाइल हो रॉकेट हो वो खत्म हो जाता है। ये डिफरेंशिएट आमतौर पर नहीं होता, लेकिन ड्रोन कई बार जो है उसके बारे में कहा जाता है कि निकल जाते हैं, लेकिन ऐसा है नहीं और काफ़ी हद तक जैसा कि 97-98% तक ये कामयाब है।
तो सक्सेस रेट इसका काफ़ी हाई है। शुक्रिया कादम्बिनी आपका इस तमाम जानकारी के लिए, बहुत ही दिलचस्प तरीके से आपने समझाया कि जो आयरन डोम है Israel की किस तरह से सुरक्षा कर रहा है।